नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान में होने वाले खरपतवारों के बारे में, जिनका सीधा असर हमारे धान की फसल में पैदावार पर पड़ता है, उनकी उपज पर, उनकी ग्रोथ पर पड़ता है। यदि किसान भाई आप देखते हैं कि जब आप धान की रोपाई करते हैं, रोपाई करने के बहत्तर घंटे के अंदर एक दवा डाली जाती है। यदि वह दवा आप नहीं डाल पाते हैं तो आप देखते हैं कि बीस इक्कीस दिन बाद, धान की रोपाई के इक्कीस दिन बाद धान में कई प्रकार के खर उगाते हैं जो चौड़ी पत्ती व सकरी पत्ती के होते हैं। कुछ घासें जैसे मोथा खरपतवार, मोथा घास या अन्य कई प्रकार की जो चौड़ी पत्ती व सकरी पत्ती वाले खरपतवार होते हैं, उनका सीधा असर हमारे धान की फसल पर पड़ता है, इनके विकास में पड़ता है, इनके कल्ले के फुटाव में। तो इनकी रोकथाम के लिए किसान भाइयों, आप चाहे चौड़ी पत्ती के खरपतवार हैं या सकरी पत्ती के खरपतवार हैं, आप पीआई कंपनी का नोमिनी गोल्ड के नाम से जो दवा आती है, जिसका टेक्निकल नेम बिस्पाइरबैक सोडियम टेन परसेंट होता है, आप उसको लाकर और उसके साथ पीआई कंपनी की पीआई मिक्स के नाम से आठ ग्राम की एक पुड़िया आती है, दोनों का एक साथ मिश्रण बनाकर आप प्रयोग कर सकते हैं। इसके प्रयोग से आप अपने धान में होने वाले खरपतवार को नष्ट कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह दवा धान में रोपाई के 21 दिनों बाद डाली जाती है और इसकी मात्रा 100 एम एल नोमिनी गोल्ड, जो कि बिस्पायरीबैक सोडियम होता है, आप डाल सकते हैं। और पीआई मिक्स की जो आठ ग्राम की पुड़िया होती है, एक एकड़, दोनों एक एकड़ के खेत के लिए पर्याप्त होती हैं। सौ एम एल नोमिनी गोल्ड और पीआई मिक्स की आठ ग्राम की पुड़िया एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त होती है। ये अन्य कंपनी की जैसे इंडोस्विस केमिकल लिमिटेड कंपनी की टॉप गोल्ड के नाम से आती है किसान भाइयों, आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। आपके नज़दीकी मार्केट में जो भी मिल जाए नोमिनी गोल्ड या टॉप गोल्ड, इसके साथ आपको पीआई मिक्स की पुड़िया आठ ग्राम की जो आती है, इसको आपको मिलाना है और इसको मिलाने के बाद सौ एम एल टॉप गोल्ड या नॉमिनी गोल्ड और आठ ग्राम की पीआई मिक्स पुड़िया एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त होती है किसान भाइयों। किसान भाइयों, यदि आपको ये दवा उपलब्ध नहीं हो पाती है मार्केट में, तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सस्ती भी है और अच्छी भी है, जो कि चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार को नष्ट कर सकती है। इसका नाम बीडमार होता है। बीडमार अस्सी के नाम से ये दवा आती है, जिसमें two four D sodium salt पाया जाता है।
ये धानुका कंपनी की आती है। अन्य कई कंपनियों की टू फोर डी आती है, लेकिन जो आप सबसे बेहतरीन समझते हैं वो धानुका कंपनी की आती है। आप इसका प्रयोग करके आधा किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप खाद में मिलाकर या आप इसका घोल बनाकर एक एकड़ खेत में डाल सकते हैं, तो आपके जो भी धान में खरपतवार हैं चौड़ी पत्ती वाले, वे नष्ट हो जाएंगे और आपकी फसल सुरक्षित हो जाएगी। आपके पौधों में वृद्धि, विकास और ग्रोथ की जो संभावनाएं हैं वो और अधिक बढ़ जाएंगी, जिससे पैदावार या उपज आपकी बढ़ जाएगी, पौधे स्वस्थ रहेंगे। किसान भाइयों, यदि आपको बीड मार नहीं मिल पाता है तो आप इंडोस्विस केमिकल लिमिटेड कंपनी का two four D ammonium salt जो आता है, ये आप इंडोस्विस केमिकल लिमिटेड कंपनी का पंच एट्टी के नाम से आता है, आप इसे लेकर और घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। आधा किलो एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त होता है। यदि आप छिड़काव नहीं कर सकते हैं तो आप इसे फर्टिलाइज़र यानी खाद में मिलाकर आप बुआई कर सकते हैं और इसका असर जो है, इसका प्रभाव जो है पूरा होगा, इसमें कोई आ, कमी नहीं होगी, चाहे आप बुरकाव करेंगे चाहे आप छिड़काव करेंगे। किसान भाइयों।